रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। करता करे ना कर सके, गुरु करे सब होए, सात दीप नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोय। मैं तो सात समुद्र के मसीह करूं, लेखनी सब बदराए, सब धरती कागज करूं, पर गुण गुरु गुण लिखा न जाए। गुरु व्यक्ति के अंधकार से प्रकाश में ले जाने का कार्य करता है। महंत भरत दास बेगमगंज। गुरु पूर्णिमा के अवसर पर नगर सहित ग्रामीण क्षेत्र में पारंपरिक रूप से मनाई गई। नगर में 12 किलोमीटर दूर पीर पहाड़ी के पास घने जंगलों के बीच में बना है गुरु आश्रम, जहां पर महिलाओं का प्रवेश वर्जित है। गुरु नागा साधु थे। शनिवार को गुरु पूर्णिमा के दिन सैकड़ों की संख्या में गुरु के शिष्य आश्रम पहुंच रहे थे, जहां पर एक विशाल भंडारे की तैयारी भी चल रही थी। भरत तपोवन आश्रम महंत भरत दास जी का आश्रम है, जहां दूर दूर से शिष्य अपने गुरु से आशीर्वाद लेने पहुंच रहे थे। यहां मनोहरी दृश्य देखने को भी मिलता है। आश्रम परिसर के अंदर सुंदर बगीचा है। यहां आकर लोगों को शांति का अनुभव होता है। लोग यहां घंटों बैठकर तपोवन के दर्शन करते हैं। लोग कहते हैं कि बहुत ही सुंदर आश्रम है, जहां पर चारों तरफ शांति मिलती है। चारों तरफ घने जंगलों के बीच में बना आश्रम भरत तपोवन आश्रम। यहां पर सिर्फ पुरुष पुरुषों को ही प्रवेश मिलता है, महिलाओं का प्रवेश वर्जित है। गुरु पूर्णिमा के दिन यहां सैकड़ों लोग बारिश की परवाह ना करते हुए भी कच्चे पक्के रास्ते से भोजन प्रसादी करने पहुंचे और गुरु का आशीर्वाद लेने। सरल स्वभाव के महंत, जिनको दुनिया में से कोई मतलब नहीं, 24 घंटे साधना में लीन रहते हैं, लोगों को सिर्फ आशीर्वाद ही प्रदान करते रहते हैं। आज भी उन्होंने अपने शिष्यों को आशीर्वाद प्रदान किया। शिष्यों ने गुरु वंदना की। यहाँ की विशेषता है कि सूर्यास्त के बाद यहाँ पर सिर्फ महाराज ही रहते हैं, किसी इंसान का प्रवेश वर्जित हो जाता है। महाराज शाम होने से लेकर सूर्योदय तक साधना में हमेशा लीन रहते हैं। क्या है गुरु पूर्णिमा? आषाढ़ मास की गुरु पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा कहते हैं। इस दिन गुरु पूजन का विधान है। गुरु पूर्णिमा वर्षा ऋतु के आरंभ में आती है। इस दिन से चार महीने तक पर, परिवर्जित साधु संत एक ही स्थान पर रहकर ज्ञान की गंगा बहाते हैं। ये चार महीने मौसम की दृष्टि से भी सर्वश्रेष्ठ होते हैं, ना अधिक गर्मी ना अधिक सर्दी, इसलिए अध्ययन के लिए उपयुक्त माने गए हैं। जैसे ही सूर्य के तप से तप भूमि को वर्षा से शीतलता एवं फसल पैदा करने की शक्ति मिलती है, वैसे ही गुरु चरणों में उपस्थित साधु साधकों को ज्ञान, शांति और भक्ति और योग और शक्ति प्राप्त करने में शक्ति मिलती है। ज्ञान का मार्ग गुरु पूर्णिमा। गुरु पूर्णिमा के दिन महंत भरतदास जी ने उपस्थित शिष्यों को बताया कि गुरु को ब्रह्मा कहा गया है। गुरु अपने शिष्य को नया जन्म देते हैं, जीवन के हर संकट से बाहर निकालने का मार्ग बताते हैं और मार्गदर्शक भी हैं। गुरु व्यक्ति को अंधकार से प्रकाश में ले जाने का कार्य करता है। सरल शब्दों में गुरु के ज्ञान का पुंज कहा जा सकता है। यदि आप किसी को अपना गुरु मान रहे हैं तो आप उनके बताए मार्ग पर चलना है। अपने शिष्य होने का प्रमाण, यदि आप बताए मार्ग पर चलेंगे तो गुरु का आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहेगा। करता करे ना कर सके, गुरु करे सब होए, सात दीप नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोई। मैं तो सात समुद्र की स्याही करूं, लेखनी सब बदराए, सब धरती कागज करूं, पर गुरु गुण लिखा ना जाए। रायसेन बेगमगंज से शरद शर्मा की रिपोर्ट। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। अजब एमपी का गजब अस्पताल, मोटरसाइकिल में वार्डों में भर्ती हो रहे हैं मरीज। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री चाहे जितना भी जोर लगा ले, परंतु स्वास्थ्य केंद्र छतरपुर में डॉक्टर पर नहीं चलेगा जोर। छतरपुर जिले में मोटरसाइकिल से मरीजों को भर्ती कर रहे हैं परिजन। पिछले कई दिनों से बंद है पांच मंजिला अस्पताल की लिफ्ट। गर्भवती महिलाएं एवं गंभीर बीमार मरीजों को हो रही है परेशानी। लेबर वार्ड तक पहुंच रहे हैं टैक्सी तो वार्डों में मोटरसाइकिल से भर्ती हो रहे हैं मरीज। छतरपुर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चाहे जितना भी अस्पताल सुधारने का प्रयास करें, किंतु छतरपुर जिले में एक बार फिर बदहाल स्वास्थ्य सेवाओं की तस्वीर सामने आई है। बुंदेलखंड के सबसे बड़े अस्पताल कहे जाने वाले जिला अस्पताल में इन दिनों मरीजों को मोटरसाइकिल के माध्यम से वार्डों में भर्ती करा रहे हैं लोग। मरीज के परिजन अपने मरीज को मोटरसाइकिल पर बैठाकर सीधे वार्ड तक ले जाते हैं और वहां उन्हें भर्ती कर देते हैं। इस तरह की स्थिति ज्यादातर उन मरीजों के साथ है जो या तो गंभीर बीमार हैं या फिर गंभीर रूप से घायल हैं। गर्भवती महिलाओं को भी इसी तरह से परेशान होना पड़ रहा है। प्रसव पीड़ा से अधिक परेशान महिलाओं को उनके परिजन सीधे टैक्सी से लेकर वार्ड में पहुंच रहे हैं। दरअसल छतरपुर जिला अस्पताल की लिफ्ट पिछले कई दिनों से खराब है, जिसकी वजह से अस्पताल में आ रहे मरीजों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जिला अस्पताल पांच मंजिल है।